नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Janhit Awaz और मैं हूं राशिद। खबर है राजस्थान से, जहां राजस्थान के शहर शहर में आग लगी हुई है। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कई शहर हैं जिनका माहौल बिगड़ रहा है। माहौल एकदम खराब हो चुका है। राजस्थान में आग लगाने के लिए ये खबरें काफी हैं जो वहां पर शहरों में आजकल घट रही हैं। कई शहरों का माहौल खराब है, रोज घटनाएं हो रही हैं, कई समुदाय के लोग आपस में भिड़ रहे हैं, छोटी छोटी बातों को लेकर माहौल खराब हो रहा है। आखिर कौन है ये लोग जो राजस्थान में शांति कायम करना नहीं चाहते? आखिर कौन है ये लोग जो राजस्थान में हाल खुशहाल नहीं देखना चाहते? आखिर कौन है वो लोग जो राजस्थान का माहौल बिगाड़ना चाहते हैं? एक नहीं, दो नहीं, बार बार ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं। कई दिन से राजस्थान चर्चाओं में है, कभी करौली, कभी भरतपुर, कभी जोधपुर और अब भीलवाड़ा है। ताजा मामले की अगर मैं बात करूं तो भीलवाड़ा में एक वारदात हो गई है जिसको लेकर अब वहां माहौल बिगड़ गया है। मैं सभी वारदातें आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं भीलवाड़ा की, जहां भीलवाड़ा में इस वक्त हंगामा मचा हुआ है। भीलवाड़ा को बंद का आह्वान कर दिया गया है। उसके बंद का ऐलान इसलिए कर दिया गया है क्योंकि वहां पर एक आदर्श नाम के युवक की, जो कि 22 साल का आदर्श तापड़िया है, उसकी जान ले ली गई है और इसका आरोप जो लगा है वो दूसरे समुदाय के लोगों पे लगा है। अब इस मामले में राजनीति शुरू हो गई है, हंगामा शुरू हो गया है। बवाल इसलिए मच रहा है क्योंकि तमाम हिंदू संगठन, BJP हो, VHP हो, hindu jagran मंच हो, उन्होंने भीलवाड़ा के बंद का ऐलान कर दिया है और उन्होंने ये तक कहा है कि हम इसका तब तक शव नहीं लेंगे जब तक आरोपी पकड़े ना जाए। अब आरोपी कौन है? वो हैं दूसरे समुदाय के लोग जिनके नाम सामने आ रहे हैं। टोनी पठान है, इब्राहिम पठान है। मात्र ये जो घटना थी एक छोटी सी बात पर थी। जो बात सामने आई है कि एक किराने की दुकान पर छोटी सी बात को लेकर यह बहस शुरू हुई और अगले दिन उस युवक की जान ले ली जाती है। आठ दस लोग बताए जाते हैं और आदर्श तापड़िया, जिसकी उम्र मात्र 22 साल है, उस लड़के की जान ले ली जाती है। सरेआम चाकू से उसे गोद दिया जाता है। इसके बाद माहौल खराब हो जाता है और कहा जाता है कि दूसरे समुदाय के लोगों ने इसे मारा है और वहां पर राजनीति गर्मा दी जाती है। और तमाम ये जो संगठन है वहां पर अब इकट्ठा हुए हैं, बंद का ऐलान किया है। इन्होंने मांग की है कि जब तक आरोपी पकड़े नहीं जाएंगे तब तक शव नहीं लिया जाएगा और पीड़ित परिवार के लिए 50 लाख रुपए मुआवजा उन्होंने मांगा है। और तमाम जो वहां पर व्यवस्था बनी हुई है, वहां पर पुलिस फोर्स कायम है ताकि माहौल ना बिगड़े। इस तरह से वहां पर घटनाएं हो रही हैं। ये पहली घटना नहीं है जिसने राजस्थान का माहौल बिगाड़ा है। मैं आपसे फिर भी कह रहा हूं कि आखिर ये कई ऐसी घटनाएं हैं जो पूरे राजस्थान को, पूरे राजस्थान में आग लगाने के लिए काफी हैं।
मैं आपको एक के बाद एक अगर मामले गिना दूं तो बहुत सारे मामले हैं। आदर्श का भाई है, हनी नाम है उसका और मयंक नाम है। उन्होंने बताया कि कैसे एक छोटी सी बात को लेकर ये झगड़ा शुरू हुआ और हम सॉरी भी बोल रहे थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने धमकी दी और फिर बाद में आके उन्होंने उसे मार दिया। छोटी सी घटनाएं हो रही हैं, आखिर लोगों में बर्दाश्त नहीं है बिल्कुल भी। इतनी जरा जरा सी बातों पे लोगों की जान ले ली जाती है और फिर इस मामले में राजनीति शुरू कर दी जाती है। हालांकि इस मामले में कहा जा रहा है कि तीन लोग गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन आज भीलवाड़ा में बंद का ऐलान है, इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है, पुलिस मौके पर मौजूद है ताकि माहौल ना बिगड़े। इसके अलावा आप ये देखिए कि वहां पर घटनाएं कहां कहां हो रही हैं। जोधपुर में घटना हुई जो सबसे पहले आपको ईद के मौके पर वहां दो समुदाय के बीच कैसे पत्थरबाजी हुई, फिर वहां पर एक को चाकू मारा गया, दूसरे की टांग तोड़ी गई और 30 से ज़्यादा लोग इसमें घायल हो गए। वहां पर माहौल कैसे गरमाया गया, फिर कर्फ्यू भी लगा दिया गया। उसके बाद भरतपुर में उसका नंबर आता है। भरतपुर में कैसे शराब पीकर शादी में डीजे बजाने पर सिख और मुस्लिम समुदाय के बीच झड़प हुई, जिसमें कई लोग घायल हुए। फिर करौली में हिंदू नववर्ष पर जो रैली निकाली गई उसमें कैसे माहौल बिगड़ा, पूरे देश ने देखा करौली हिंसा कैसे हुई। फिर राजगढ़ से मामला सामने आया है, वहां पर मंदिर गिराने पर तनाव हो गया है। ये ऐसे तमाम मामले हैं जो राजस्थान में बवाल मचाने के लिए या राजस्थान का माहौल बिगाड़ने के लिए काफी हैं। सवाल बनते हैं वहां की पुलिस से, वहां की सरकार से कि आखिर वहां चल क्या रहा है, क्या हो रहा है, कौन लोग हैं जो बार बार वहां का माहौल बिगाड़ रहे हैं, बार बार वहां शांति पैदा नहीं हो रही, बार बार वहां अशांति फैल रही है, सांप्रदायिक तनाव फैल रहा है। एक के बाद एक घटनाएं ये बता रही हैं कि आखिर वहां पर कानून व्यवस्था कितनी कायम है, कानून व्यवस्था का मजाक उड़ाया जा रहा है। क्योंकि कई जब घटनाएं ऐसी हो जाती हैं तो पुलिस से, प्रशासन से, सरकार से सवाल बनते हैं कि आखिर आप सख्ती क्यों नहीं कर रहे, कि आखिर राज्य में ऐसी घटनाएं बार बार कैसे हो रही हैं और इन पर एक्शन, कड़ा एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा। मैं आपको बता दूं, ये ताज़ा मामला जो अभी भीलवाड़ा से सामने आया वाकई हैरान कर देने वाले है और मात्र छोटी सी बात से एक बात शुरू हुई और उसके बाद युवक की जान ले ली जाती है। आरोपी फरार हैं, कुछ गिरफ्तारी हुई है, लेकिन माहौल बिगड़ा हुआ है, अशांति फैली हुई है। और अब देखना है कि आखिर राजस्थान सरकार, राजस्थान पुलिस क्या वहां पर एक एक करके इलाकों में इंटरनेट सेवा बंद कर देगी, इंटरनेट सेवा को बिल्कुल ठप कर देगी, कर्फ्यू लगा देगी, आखिर क्या एक्शन लेगी? क्योंकि जब तक पुलिस कोई सख्त एक्शन नहीं लेगी, सरकार कोई सख्त एक्शन नहीं लेगी, तब तक ऐसा लग रहा है कि राजस्थान का जो माहौल है वो बिल्कुल भी लाइन पर नहीं आएगा। क्योंकि वहां का माहौल जो इतना बिगड़ा हुआ है उसको लाने के लिए कोई ठोस कदम उठाने पड़ेंगे। और ये कौन लोग हैं जो बार बार राजस्थान में आग लगा रहे हैं, राजस्थान को सुलगा रहे हैं, शहर शहर सुलग रहा है।
वो कौन लोग हैं उनकी पहचान करनी चाहिए और आरोपियों को सख्त सजा देनी चाहिए ताकि राज्य में शांति बरकरार रहे और राज्य खुशहाल रह सके। आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर मुलाकात होगी ऐसे ही किसी खास प्रोग्राम को लेकर। तब तक आप देखते रहिए Janhit Awaz.